Hello friend, welcome to AKS World News channel में आप सभी का स्वागत है। इसी में बहुत सारी भर्तियाँ निकाली गई हैं ऑल ओवर इंडिया। आप भारत में कहीं से भी हो, जोन वाइज इसका फॉर्म निकाला गया है। आप अपने जोन वाइज हिसाब से इसमें फॉर्म भर सकते हैं। उसके लिए आप इसी के आप देख सकते हैं ऑफिशियली वेबसाइट पे हूँ मैं। मैं बताता हूँ आपको इसके लिए कैसे अप्लाई करना है। इसके लिए जो लोग ट्वेल्थ जो लोग ट्वेल्थ पास हैं और जो लोग ग्रेजुएशन कर चुके हैं और जिनके पास डिप्लोमा का डिग्री है, वो इसके लिए एप्लीकेबल हैं, वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। आपको मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पर, यहाँ पे आप देख सकते हैं लोड हो रहा है। इस फॉर्म को आप पूरे भारत में कहीं से भी हो, हर एक जोन वाइज आप अपने हिसाब से इसको भर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जोन वाइज पूरा ही दिखाया गया है कि इसी हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली के द्वारा यहाँ पे रिक्वायरमेंट के लिए हर एक जोन, हर एक स्टेट से, आप जहाँ भी स्टेट से हो, यहाँ पे आसाम से स्टार्ट किया गया है। भारत के लगभग हर एक स्टेट से ये आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। आसाम जोन का है, यहाँ पे आप देख सकते हैं बिहार जोन का दिया गया है, छत्तीसगढ़ जोन का है। आप जिस स्टेट से हो उस स्टेट का आप भर सकते हैं। हरियाणा जोन का है, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, केरल, उड़ीसा, पंजाब, तेलंगाना, गुजरात, मध्य प्रदेश, आप जहाँ से भी हो, महाराष्ट्र, राजस्थान, आप जहाँ से भी हो, तमिलनाडु, उस इस फॉर्म को आप अपने जोन के हिसाब से भर सकते हैं। इस फॉर्म को इस फॉर्म को भरने के लिए 21 दिसंबर 2018 से लेकर 21 जनवरी 2018 तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, चाहे आप किसी भी जोन से हों। उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, आप अपने हिसाब से, दिल्ली जोन, आप अपने हिसाब से अपना जोन चूज कर ले। मैं यहाँ पर बिहार जोन का एक कर, इसके बारे में पूरा पढ़कर दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको दिखाई देगा बिहार रीजन का। इसके लिए आपको इस पर क्लिक करके इसके पीडीएफ को आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आप इसके बारे में सब कुछ पढ़ सकते हैं, किस में कितना पोस्ट दिया गया है, क्या इस एलिजिबिलिटी है इसके लिए, आपको इस फॉर्म को कैसे भरना है, इसमें ये लोडिंग ले रहा है। इसके बाद आपको इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का खुल जाए, एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, ये परमा ये सरकारी जॉब है दोस्तों। इसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है।
यहाँ पे पोस्ट सब कुछ मैं आपको पूरा क्लियर करके बताता हूँ कि स्टाफ नर्स के लिए आपको यहाँ पे पे लेवल भी दिया गया है चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक, ओटी असिस्टेंट का इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक, वहीं पर लैब असिस्टेंट का इक्कीस हज़ार से लेकर उनहत्तर हज़ार तक और फार्मासिस्ट का उनतीस हज़ार से लेकर बानवे हज़ार तक, ईसीजी टेक्नीशियन का पच्चीस हज़ार से लेकर इक्यासी हज़ार तक और लैब टेक्नीशियन का उनतीस हज़ार से लेकर बानवे हज़ार तक। वहीं पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे यूआर में 59 पोस्ट दिया गया है स्टाफ नर्स के लिए, एससी के लिए 18, एसटी के लिए एक और ओबीसी के लिए 25। टोटल पोस्ट मिलाकर यहाँ पर आपको 103 पोस्ट रखा गया है। वहीं ओटी असिस्टेंट के लिए एक है पोस्ट है और लैब असिस्टेंट के लिए दो पोस्ट है, ओबीसी के लिए एक और यूआर के लिए एक। वहीं आप देख सकते हैं फार्मासिस्ट के लिए फार्मासिस्ट के लिए आपको टोटल 41 पोस्ट है, ओबीसी में 10 पोस्ट है, एससी में 7 पोस्ट है, यूआर में 24 पोस्ट रखा गया है। ईसीजी टेक्नीशियन में भी आपको दो पोस्ट दिया गया ओबीसी और यूआर में, और लैब टेक्नीशियन के लिए टोटल एक पोस्ट दिया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद नीचे एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस पोस्ट के लिए कितना आपको क्या क्या करना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टाफ नर्स के लिए आपको डिप्लोमा इन जनरल नर्सिंग आपका होना चाहिए और आपका इसमें सैंतीस वर्ष से ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए। और ओटी असिस्टेंट के लिए आपको ओटी असिस्टेंट के लिए आपको यहाँ पर सी टेन प्लस टू होना चाहिए साइंस से, और आपको एक साल का ओटी में एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। और यहाँ पर कम से कम एज आपका बत्तीस वर्ष होना चाहिए। और जो लोग गवर्नमेंट सर्वेंट या फिर किसी जॉब में काम करते हैं, सरकारी होना होना चाहिए उनका, उनके लिए पाँच साल का एक्स और एज बढ़ा दिया गया है, सैंतीस वर्ष तक वो अप्लाई कर सकते हैं। लैब असिस्टेंट के लिए आपको टेन प्लस टू होना चाहिए और एमएलटी में डिप्लोमा होना चाहिए। इसमें भी एज आपका बत्तीस वर्ष रखा गया है और relaxable up to thirty seven year in case of government servant and employees of ESIC में आपको पाँच साल की और छूट दी जाएगी। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ फार्मासिस्ट का डिग्री ऑफ फार्मासिस्ट आपका होना चाहिए senior secondary with diploma in pharmacy में आपका डिप्लोमा होना चाहिए। इसमें भी आपको बत्तीस वर्ष एज रखा गया है।
ईसीजी टेक्नीशियन के लिए साइंस से ग्रेजुएट होना चाहिए और इसमें आपको ईसीजी मशीन हैंडलिंग करना आना चाहिए। इसमें यानी वन ईयर का एक्सपीरियंस भी आपको इसमें होना चाहिए। इसमें भी बत्तीस वर्ष का एज रखा गया है। लैब टेक्नीशियंस के लिए आपको टेन प्लस टू होना चाहिए और एमएलटी में डिप्लोमा होना चाहिए और इसमें भी बत्तीस वर्ष एज आपका होना चाहिए। और फिजिकोथेरेपिस्ट के लिए आप टेन प्लस टू पास होने चाहिए और वो भी साइंस से, और थ्री ईयर आपका डिग्री कोर्स और डिप्लोमा ट्रेनिंग भी में भी आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए और बत्तीस वर्ष एज होना चाहिए। इसमें भी आपको relaxation up to thirty seven years in case of government servant and employee, इसी में आपको पाँच साल का छूट दिया जाएगा। उसके बाद आप नीचे देख सकते हैं कि इसमें जो ओबीसी वाले हैं तीन वर्ष का छूट दिया जाएगा और एससी एसटी के लिए पाँच वर्ष का, और जो पीडब्ल्यूडी इसमें आपको टेन वर्ष का छूट दिया जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं आप इसके लिए अप्लाई एप्लीकेशन फ़ी कितना लगा जाएगा। तो S C S T can P W D departmental candidate, female candidate and exercise serviceman के लिए ढाई सौ रुपये रखा गया है, लेकिन जो इसको एग्ज़ाम देंगे उस उनका ये पैसा वापस हो जाएगा, यानी कि आपका फ़ी नहीं लगेगा और फीमेल के लिए भी फ़ी नहीं लगेगा। This fee of two two hundred fifty rupees shall be refund duly deducting bank charge as applicable on appearing of the candidate in written examination. जो बच्चे एग्जाम में बैठेंगे रिटन एग्जाम में, उनका ढाई सौ रुपये फिर आपको वापस कर दिया जाएगा, लेकिन जो अदर कैटेगरी के स्टूडेंट हैं उन्हें पाँच सौ रुपये चार्ज दिया जाएगा, लेकिन उनका पैसा वापस नहीं किया जाएगा। आप इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं इक्कीस दिसंबर 2018 से लेकर इक्कीस जनवरी 2018 तक। उस, उसके बाद नीचे यहाँ पे बहुत सारा मैं पढ़ नहीं सकता, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। आप यहाँ पर पूरा इस वीडियो को पर, पूरा इस पीडीएफ को पढ़ लें। इसमें आपको कैसे एप्लीकेशन और भी करना है, क्या-क्या इसमें फिलअप करना है आपको, इसके लिए आपको मैं ये भी बता देता हूँ। आपको इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर जाकर पर सर्च करना है, लोडिंग ले रहा है, और आप ये पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद पूरे आप इसको विस्तार से पढ़ सकते हैं जो इंटरेस्टिंग है इनमें, जो इस फॉर्म को भरना चाहते हैं। पोस्ट कम है, ये इसका ऑफिशियली वेबसाइट है। इसको उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और रिक्वायरमेंट के रीड मोड पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको हर एक पूरे ऑल ओवर इंडिया का हर एक जोन का कैटेगरी खुल जाएगा और आप जिस जोन के हों उसी जोन के पीडीएफ को डाउनलोड करें और वहाँ पर क्या-क्या एलिजिबिलिटी है दिया हुआ है, आप उसको बढ़िया से पढ़ लें। उसके बाद आप इसको इसी के ऑफिशियल वेबसाइट से ही इसके लिए आप अप्लाई करें।
आप यहाँ पर देख सकते हैं ये हर एक जोन का कैटेगरी वाइज खुल गया है, जो कि मैंने वीडियो में पहले ही बता चुका बता चुका हूँ। उसके अलावा आप जिस जोन से हैं उस जोन का पीडीएफ डाउनलोड कर लें। जैसे कि हरियाणा जोन का है तो यह हरियाणा जोन पर टिप कर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी हिट करें। Thank you. इस तरह से आपका पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद इसको आप आसानी से रीड कर सकते हैं।